हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाला हूं जो कि ओलंपिक 2021 से रिलेटेड है। ठीक है, बेसिकली 2020 ओलंपिक्स थे लेकिन वो हुए 2021 में थे, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। तो ओलंपिक से क्वेश्चंस आने की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है क्योंकि ये लास्ट ईयर ही आपका इवेंट हुआ है और Current Affairs 2021 के अंदर ही आता है। तो उससे रिलेटेड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में कवर करेंगे जो कि आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं, जो कि आपका लैब अटेंडेंट या फिर लैब असिस्टेंट का एग्जाम होने वाला है 9 तारीख को। ठीक है, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, Who of the following athletes has won the maximum number of individual gold medals at a single Olympics? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, यानी कि माइकल फेल्प्स। ठीक है, तो माइकल फेल्प्स ने सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल्स जीते हैं एक सिंगल ओलंपिक के अंदर, ये इनका रिकॉर्ड है। और ओवरऑल भी देखें तो सबसे ज्यादा जो इंडिविजुअल मेडल्स जीतने वाले हैं वो यही हैं जिनके पास सबसे ज्यादा नंबर ऑफ गोल्ड मेडल्स हैं। ठीक है, और ये जो है, ये मतलब स्विमिंग इनका स्पोर्ट है, तो स्विमिंग में इन्होंने ये सारे मेडल्स जीते हैं अलग अलग कैटेगरीज में। क्लियर हो गई इतनी बात। और बाकी मैं बोलना चाहूंगा कि जो फिजिक्स के, सॉरी फिजिक्स के जो मैंने रिवीजन लेक्चर डाल रखे हैं और साथ ही मैंने एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस करवाए हैं केमिस्ट्री के, तो उसकी भी प्लेलिस्ट जो अगर आपको देखनी है तो आप जाकर देख सकते हैं, उसका लिंक जो है कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर रखा है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है the five rings of the Olympic symbol are in five different colours, red, green, yellow, blue and, तो चौथा कलर कौन सा होता है, ब्लैक। तो एक कलर्स आपको पता होना चाहिए। अगर इसमें क्वेश्चन आता है कि आ, मतलब आ, मतलब जो हम क्वेश्चंस कर रहे हैं, अगर इसमें ये क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सा कलर किस कॉन्टिनेंट को शो करता है तो सही है, वरना आप एक बार खुद से भी ये सर्च कर लेना कि कौन सा कलर किस कॉन्टिनेंट को शो करता है। ठीक है, तो पांच कलर्स होते हैं यहाँ पर, तो red, green, yellow, blue and black. ठीक है, फिर Olympic Games were held in ancient Greece in the honour of Greek god, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीएस। ठीक है, तो जीएस जो है गॉड जीएस के ऑनर में जो है ओलंपिक स्पोर्ट्स कराए जाते हैं। फिर नेक्स्ट है at which of the following cities have the Olympic game not been held twice, तो यहाँ पर इनमें से कौन से सिटी में दो बार ओलंपिक्स नहीं हुए, तो इसका करेक्ट आंसर है Atlanta. In which year were the first Olympic Games held, ठीक है, मॉडर्न ओलंपिक गेम्स कब हुए थे, तो इसका करेक्ट आंसर है 1896। तो ये ईयर आपको याद रखना है कि पहली बार मॉडर्न ओलंपिक गेम्स जो हुए थे वो कब हुए थे, 1896 में। फिर where are the headquarters of the International Olympic Committee, जिसे आईओसी भी हम बोलते हैं, तो ये कहां पर है, इसका करेक्ट आंसर है लॉसन, ठीक है, स्विट्जरलैंड में। ठीक, तो स्विट्जरलैंड आपको याद रखना है कि स्विट्जरलैंड में जो है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हेडक्वार्टर्स है। ओके, ये इतना पास्ट करनी पड़ते हैं, हमारा मेन फोकस होना चाहिए 2021 का। क्लियर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है At which of the following Olympic Games was the Olympic flag flown for the first time? तो पहली बार जो है ओलंपिक फ्लैग को कब फहराया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है 1920 में एंटवर्प में। तो एंटवर्प में जब ओलंपिक्स हुए थे तो पहली बार ओलंपिक फ्लैग को फहराया गया था, ठीक है। और which of the following countries won the maximum number of medals at the first Olympic Games in 1896? तो 1896 में जो ग्रीस में ही हुआ था, एथेंस में जब हुआ था ओलंपिक, तो ग्रीस ने ही सबसे ज्यादा नंबर ऑफ मेडल्स जीते थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये वाला बहुत, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what is the Tokyo Olympics 2020 mascot. तो टोक्यो में आपको पता है अभी रिसेंटली जो 2021 में ओलंपिक्स हुए थे, लेकिन वो शेड्यूल्ड कब थे? 2020 में, लेकिन कोविड की वजह से क्या हुआ, वो 2021 को पोस्टपोन कर दिए गए थे। तो 2020 ही बोलते हैं हम, 2020 के जो ओलंपिक्स हुए थे टोक्यो में, तो उसका मैस्कोट क्या था? मैस्कोट यानी कि जो उसका सिंबल था, वो सिंबल का नाम क्या था? तो उसका करेक्ट आंसर है मिराई तोवा। तो ये आंसर आपको याद रखना है, मिराई तोवा जो था वो मैस्कोट था, ठीक है। फिर what do the five rings on on the Olympic symbol represent, ठीक है। तो ये, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ देख लो the five continents. मैंने आपको बताया था अभी कि पांच कलर जो होते हैं पांच कॉन्टिनेंट्स को शो करते हैं। आप एक बार अपनी तरफ से ये भी पढ़ लेना कि कौन सा कलर किस कॉन्टिनेंट को शो करता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है who is the first ever Indian fencer to qualify for the Tokyo Olympics in 2020। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी इंडियन फेंसर, फेंसर का मतलब होता है तलवारबाज, तो किसी तलवारबाज ने इंडिया से जो है ओलंपिक गेम्स में क्या करा था, पार्टिसिपेट करा था, क्वालिफाई करा था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है सी ए भवानी देवी। तो भवानी देवी जो है आपको नाम याद रखना है, ये पहली, अ, मतलब इंडियन फेंसर है जिन्होंने क्वालिफाई करा था 2020 ओलंपिक गेम्स के लिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट है who is the women Indian golfer who qualified for the Tokyo Olympics Games 2020, ठीक है। तो कौन सी इंडियन गोल्फर है, तो उसका करेक्ट आंसर है अदिति अशोक, ठीक है। फिर नेक्स्ट है which Indian women gymnast is going to represent India at Tokyo Olympics 2020। तो प्रणीति नायक जो है ये इंडियन जिम्नास्ट थी जिन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट करा था, क्लियर है। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which Indian wrestler is going to represent India at Tokyo Olympics 2020 in men's 65 KG category. तो इसका करेक्ट आंसर है बजरंग पूनिया, और इन्होंने जो है सिल्वर मेडल भी जीता था, ये भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो बजरंग पूनिया याद रखना, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था 65 केजी मेंस कैटेगरी में, किसमें, रेसलिंग में, ओके। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है under which wrestling category दस Deepak Punia representing India, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। हाँ, फिर ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Saikhom Mirabai Chanu women weight lifter is representing India in dash category at Tokyo Olympics 2020। तो मीराबाई चानू का नाम आपने बहुत ज्यादा सुना होगा, इन्होंने सिल्वर मेडल ही जीता था, पहला मेडल जो मतलब 2020 में जीता था इंडिया की तरफ से, वो इन्होंने ही जीता था। तो सैखोम मीराबाई चानू ये आपको पता है मणिपुर से हैं, ठीक है। 2020 में इन्होंने आ, सिल्वर मेडल जीता था, किसमें, वेट लिफ्टिंग में, और कौन सी कैटेगरी में, 49 केजी की कैटेगरी में, ओके। आ, फिर हाँ, फिर ये थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन जो है, who among the following is the lone winner of gold medal from India in the Olympics. तो इसका करेक्ट आंसर है अभिनव बिंद्रा। लेकिन अब ये क्वेश्चन जो है वो गलत हो गया है। देखो अभी तक जो है, अभी आपको पता है 2020 वाले ओलंपिक में आ, क्या बोलते हैं, जो नीरज चोपड़ा थे, नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में क्या जीता था, गोल्ड मेडल जीता था। तो वो सेकंड इंडियन थे जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। ओके, तो इससे पहले किसने जीता था, अभिनव बिंद्रा में जीत, बिंद्रा ने जीता था, किसमें, शूटिंग में जीता था, ठीक है, I think 2012 में जीता था। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए कि दो गोल्ड मेडल्स इंडिया के पास है, पहला अभिनव बिंद्रा ने जीता और दूसरा किसने जीता, आपका नीरज चोपड़ा ने, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो 2021 से रिलेटेड हो, ठीक है। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि at which of the following Olympic games was Olympic was the first Olympic oath taken for the first time, ठीक है। तो पहली बार ओलंपिक ओथ कब ली गई थी, 1920 में ली गई थी। कहां पर ली गई थी, एंटवर्प में ली गई थी। क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है। फिर और क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ, ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि in how many events medals going to be awarded in Tokyo Olympics 2020। तो टोक्यो ओलंपिक्स जो 2020 आपके हुए थे, तो कितने इवेंट्स थे टोटल और कितने मेडल दिए जाने थे, क्लियर है, ठीक है, मतलब कितने इवेंट्स में मेडल दिए जाने थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 333 इवेंट्स अक्रॉस 33 स्पोर्ट्स, ठीक है। देखो 33 तरीके के स्पोर्ट्स थे, उसमें 333 इवेंट्स थे टोटल। क्यों? क्योंकि देखो क्या होता है कि जो इवेंट्स होते हैं, मतलब क्या होता है कि जैसे आप रेस देखते हो तो उसमें कोई 100 मीटर रेस होती है, 400 मीटर रेस होती है, तो ये सारी चीजें मिला के टोटल 333 इवेंट्स थे और 33 स्पोर्ट्स थे। तो 333 बस आपको यही याद रखना है कि मतलब ट्रिपल थ्री जो आपके इवेंट्स है वो 33 की क्या थे, स्पोर्ट्स थे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है who are the two Indian athletes who will be the flag bearer of India at Tokyo Olympics 2020। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फ्लैग बेयरर यानी कि जो तिरंगा हमारा लेकर गए थे, ठीक है, इंडिया का जो तिरंगा आ, मतलब वहां पर उन्होंने आ, पकड़ा था, ठीक है, जब मार्च हुई थी, जब आप क्या बोलते हैं ओलंपिक स्टार्ट होते तो उस टाइम मार्च होता है, तो उस टाइम मतलब कौन टू इंडियन ऐसे एथलीट्स है जिन्होंने फ्लैग को बियर करा था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैरी कॉम एंड मनप्रीत सिंह, ठीक है, ठीक है, तो ये याद रखना आप। और उसके बाद ये तो इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। हाँ, ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि who will be the flag bearer of India in the closing ceremony of Tokyo Olympics 2020। तो अभी हमने ओपन में पढ़ा था कि ओपन सेरेमनी में किसने करा था, मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह ने। क्लोजिंग सेरेमनी में कौन करेगा, बजरंग पूनिया, ठीक है, तो बजरंग पूनिया ने क्लोजिंग सेरेमनी में किया था। फिर नेक्स्ट है Deepika Kumari is going to represent India in the women's individual archery event of the Tokyo Olympics 2021. This is going to be her dash Olympic. तो ये इनका थर्ड ओलंपिक्स था दीपिका कुमारी का, और ये किसमें गई थी, आर्चरी इवेंट में, ठीक है। फिर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है।
ओके, और देख लेता हूँ मैं कोई इंपॉर्टेंट अगर मुझे क्वेश्चन दिखता है तो। हाँ, ये वाला भी थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what is the opening date of Tokyo Olympics games 2020। तो कब से स्टार्ट होता है? जुलाई 23 से, तो ये भी डेट आपको पता होनी चाहिए। फिर नेक्स्ट है which sports is returning in Tokyo Olympics. तो टोक्यो ओलंपिक्स में वापस से दोबारा स्पोर्ट्स कौन सा आया था? बेसबॉल, तो इसका नाम भी आप याद रखना। ओके, हाँ, फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन ये what is the number of Indian track and field athletes qualified for, uh, Tokyo Olympics. तो कितने थे? 26 एथलीट्स थे, ठीक है। इंडियन ट्रैक और फील्ड एथलीट्स कितने थे? 26 थे जिन्होंने इंडिया से क्वालिफाई किया था। ओके, और देख लेता हूँ कोई इंपॉर्टेंट अगर क्वेश्चन दिखता है तो। हम्म, तो ये क्वेश्चन मैंने आपको बता ही दिया कि which Indian athlete won a silver medal in women 49 KG category in weight lifting, first silver medal in weight lifting ever for India. तो वेट लिफ्टिंग में आपको याद रखना है कि वेट लिफ्टिंग में जो है सबसे पहला मेडल, अ, मीराबाई चानू को ही मिला है, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। हाँ, तो ये भी याद रखना कि, अ, जो सिल्वर मेडल है वो तो उन्होंने जीता 49 केजी कैटेगरी वेट लिफ्टिंग में, लेकिन गोल्ड किसने जीता था? हाउ ज़िही फ्रॉम चाइना, ठीक है। तो हाउ ज़िही फ्रॉम चाइना ने ये जीता था। ओके, और देख लेता हूँ कोई इंपॉर्टेंट अगर क्वेश्चन दिया गया है इसमें तो। ठीक है, मुझे लगता है मैंने, अ, most of the important questions आपको करा दिए हैं, ठीक है। बस एक चीज़ वही बोलूँगा कि जो 5 आपके रिंग्स होते हैं ओलंपिक में, ठीक है, ओलंपिक के सिंबल में, तो वो याद कर लेना कि कौन सा रिंग कौन से कॉन्टिनेंट को शो करता है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इंडिया से रिलेटेड हमने मैक्सिमम क्वेश्चंस कर लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। और भी अगर आपको कहीं से क्वेश्चंस मिलते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। चैनल पर नए तो जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो ऐसे ही और वीडियोस के लिए, ठीक है। Okay, so thank you and have a nice day.